हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Rakesh Kapoor और आप देख रहे हैं ज्यूडिशियल कंपटीशन टाइम्स की लाइव सेशंस। जो लोग judiciary के mains बैच को ज्वाइन करना चाहते हैं उनके लिए इवनिंग में पर्टिकुलर टाइम है five o'clock to six o'clock, तो वो लोग मेरे लाइव क्लासरूम्स को ज्वाइन कर सकते हैं for the purpose of mains answer writings. इसमें सभी सब्जेक्ट्स जो कि कोर सब्जेक्ट्स हैं उन सबको कवर किया जाएगा। तो टाइम नोट कर लीजिए, five o'clock to six o'clock in the evening. तो चलिए आज के सेशन पर आते हैं और स्टार्ट करते हैं। आज मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करने वाला हूं जो कि बेसिकली mains में काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है। अब इस क्वेश्चन को मैंने चूज़ इसलिए किया है क्योंकि इसमें टू डिफरेंट टाइप की एनालॉजीज़ हैं। केस लॉस के रिगार्ड में टू डिफरेंट एनालॉजीज़ हैं। एक एनालॉजी ये कहती है कि ऑफेंस बनना चाहिए, दूसरा एनालॉजी कहता है कि ऑफेंस नहीं बनना चाहिए, और दोनों के रिलेशन में ही केस लॉज एग्जिस्ट कर रहे हैं। तो जिन लोगों ने अपडेटेड जजमेंट के बारे में जानकारी नहीं ली है अभी तक, तो वो लोग इस आंसर को हमेशा रॉन्ग करके आते हैं, जिसकी वजह से उनको लगता है कि मैंने इस क्वेश्चन को ठीक सॉल्व किया है क्योंकि वो भी जजमेंट पर ही बेस्ड होता है जो आप लिख कर आते हो, लेकिन क्योंकि लेटेस्ट जजमेंट नहीं पता होता तो उसकी वजह से वो आंसर रॉन्ग हो जाता है। तो चलो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इस क्वेश्चन में क्या है। इससे पहले इस वीडियो सेशन को आगे बढ़ाएं, मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप इस वीडियो सेशन को पूरा आखिरी तक देखें। रादर मेरे जितने भी वीडियो सेशंस रहते हैं उनको आप कंप्लीट आखिरी तक देखें, ऐसा ना करें कि उसे स्किप कर दें, ठीक है। तो ठीक है, आज के सेशन के साथ स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इस जो प्रॉब्लम बेस्ड क्वेश्चन है इसके ब्रीफ फैक्ट्स देख लेते हैं कि इसके फैक्ट्स क्या हैं। हुआ ये कि एक हस्बैंड ने अपनी वाइफ को सीवियर बीटिंग दिया जिसकी वजह से वो अनकॉन्शियस हो गई। हस्बैंड ने ये सोचा कि वो मर चुकी है, तो उसने उस केस को एक सुसाइड शो करने के लिए, एविडेंस को डिस्ट्रॉय करने के लिए, उसने उसकी बॉडी को ले जाकर रेलवे ट्रैक पे रख दिया। ट्रेन आई, उस बॉडी को क्रश कर दिया। लेटर ऑन जब वो बॉडी रिकवर हुई तो उसका पोस्टमार्टम किया गया और पता चला कि एक्चुअल में इसकी डेथ ट्रेन के कटने की वजह से हुई है, यानी कि एंटीमॉर्टम इंजरीज की वजह से हुई है। इसमें हस्बैंड को अरेस्ट कर लिया गया और उसके अगेंस्ट मर्डर का चार्ज लगा। तो अगर आप जज हैं या आपके सामने क्वेश्चन आया है तो आप इस मैटर को कैसे डिसाइड करेंगे? देखिए, मैं चाहूँगा कि आप लोग जब कभी भी मेरे वीडियो सेशंस को देखते हैं तो उसमें ज़रूर कमेंट मेंशन करते रहिए। मेरे लिए आपके कमेंट्स काफ़ी वैल्यूबल होते हैं और मुझे मदद मिलती है आपके थिंकिंग को अंडरस्टैंड करने में कि आप चीज़ों को कैसे परसीव कर रहे हैं और कैसे अंडरस्टैंड कर रहे हैं, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले जब हम कोई आंसर राइटिंग करेंगे तो क्या करेंगे? सबसे पहले हम उसमें brief facts of the case लिखेंगे। अब ब्रीफ फैक्ट्स तो हमको मालूम चली गई कि आप ब्रीफ फैक्ट्स है, तो यहाँ पर मैंने उसको एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ क्योंकि फैक्ट्स ऑलरेडी आपको पता ही हैं। जब आप आंसर लिखोगे तो ब्रीफ फैक्ट्स सबसे पहले लिख दोगे। ब्रीफ फैक्ट्स लिखने के बाद आप क्या करेंगे, आप उन इश्यूज को देखोगे कि आपको इस केस में डिसाइड क्या करना है।
हमारे सामने क्या केस है, उसमें कौन कौन से इश्यूज हैं जो आपको डिसाइड करने हैं। तो हमारे सामने सबसे पहला इशू ये है कि ये जो एक्यूज ने एक्ट किया है, क्या ये मर्डर की डेफिनेशन में अंडर सेक्शन 300 फॉल कर रहा है, या उस पर्सन को हम section 299 culpable homicide not amounting to murder के पनिशमेंट के लिए लायबल करें, जिसकी डेफिनेशन 299 में दी गई है। क्या उस एक्यूज पर्सन का इस मर्डर को कमिट करने का इंटेंशन था? तो ये तीनों चीज़ें हमें एक साथ डिसाइड करनी है। तो चलो देखते हैं कि इसका डिटर्मिनेशन कैसे करेंगे। तो अभी हमने सबसे पहले पॉइंट्स देख लिए कौन कौन से हमको डिटरमिन करने हैं। अब इन पॉइंट्स का हम डिटर्मिनेशन करेंगे। तो डिटर्मिनेशन के लिए हमारे पास सबसे पहले हमें ये देखना पड़ेगा कि अगर हम मर्डर का चार्ज लगा है उसके ऊपर, तो उसके लिए हमें सबसे पहले असेंशियल इंग्रेडिएंट ये है कि ये चेक कर लें कि कुल्पेबल होमिसाइड भी बन रहा है कि नहीं बन रहा है। क्योंकि अगर मर्डर के चार्जेस में कुल्पेबल होमिसाइड ही नहीं बन रहा तो वो अमाउंटिंग टू मर्डर बनेगा या not amounting to murder, not amounting to murder बनेगा। तो इसका तो कोई सवाल ही फिर पैदा नहीं होता चेक करने का, क्योंकि अगर कोई चीज़ कुल्पेबल होमिसाइड है ही नहीं तो ना तो अमाउंटिंग टू मर्डर होगी और ना ही नॉट अमाउंटिंग टू मर्डर होगी। तो सबसे पहले हम एक काम कर लेते हैं, हमारे प्रॉब्लम बेस्ड क्वेश्चन में कौन सा सेक्शन या कौन सा लॉ इन्वॉल्व होता है वो हमें सबसे पहले वो लिख लेना चाहिए। तो हमारे पास सेक्शन नंबर 299 कुल्पेबल होमिसाइड है। तो जरा देखते हैं इसमें क्या है। यहाँ पर वो कहते हैं whoever causes death by doing an act with the intention of causing death. तो सबसे पहली बात तो ये कि क्या पर्सन ने कोई ऐसा एक्ट किया है जिसमें उसकी इंटेंशन थी उसकी डेथ कॉज करने की। तो पहला एलिमेंट हो गया कि क्या एक्ट डेथ कॉज करने की इंटेंशन से किया गया है, ये पहली बात है। दूसरा, और with the intention of causing such bodily injury as is likely to cause death, या उस पर्सन की उसको ऐसी बॉडीली इंजरी कॉज करने की थी कि जिन इंजरीज की वजह से उस आदमी की डेथ हो जाए। यहां पर हम देख रहे हैं कि क्या वो व्यक्ति उसको ऐसी चोटें पहुंचाना चाहता था जिसकी वजह से उन चोटों की वजह से उसकी डेथ हो जाए। तीसरा, और with the knowledge that he is likely by such act to cause death, या उसको इस बात की नॉलेज थी कि ऐसा एक्ट करने से उसकी डेथ कॉज हो जाएगी। तो चलो हम एक काम करते हैं, इन तीनों पैरामीटर्स को अपने केस में अप्लाई करने की कोशिश करते हैं। भाई हस्बैंड ने तो उसको सिंपल एक सीवियर बीटिंग दी थी, उसकी इंटेंशन जान से मारने की तो नहीं थी, तो पहला वाला क्लॉज पूरा नहीं हुआ। क्या उसको ऐसी सीवियर इंजरीज कॉज करने की थी जिससे उसकी डेथ कॉज हो जाए? नहीं, सिंपल उसकी जान से मारने की नीयत नहीं थी और ना ही ऐसी कोई इंजरीज कॉज करने की थी जिससे उसकी डेथ कॉज हो जाए। तो सेकेंड वाला पैरामीटर भी पूरा नहीं हो रहा। तीसरा, क्या उसको नॉलेज थी कि इसकी डेथ हो जाएगी?
यहाँ पर अगर उसने उसको ले जाकर उस रेलवे ट्रैक पर रख दिया है, क्या उसे पता था कि इसकी डेथ हो जाएगी? आप कहेंगे नहीं सर, जब उसने उस बॉडी को ले जाकर ट्रैक पर रखा था तब तो उसे ये पता था ना कि उसकी वाइफ ऑलरेडी मर चुकी है, तो जो पर्सन ऑलरेडी मर चुका है उसको दोबारा तो नहीं मारा जा सकता ना, तो सर फिर ये तो यहाँ पर फॉल नहीं करेगा। इसी चीज़ को हमको देखना है और यही हमको चेक करना है इस केस में कि हमारा ये जो थर्ड वाला कंडीशन है ये किसी तरह से फुलफिल हो रहा है क्या। अगर ये हो रहा है तो फिर हमारा ये कुल्पेबल होमिसाइड बन जाएगा। फिर हम फर्दर चेक करेंगे कि ये अमाउंटिंग टू मर्डर बन रहा है कि नहीं बन रहा है। इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, किसी केस लॉ की मदद लेनी पड़ेगी, तो उससे हम एनालाइज कर पाएंगे बेटर वे में कि मुझे इस तरह के मैटर को कैसे सॉल्व करना चाहिए। तो मैं काम करता हूँ एक लैंडमार्क जजमेंट जो कि आपके टेक्स्ट बुक्स में भी लिखा हुआ है, उसकी मदद से इसे सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। हमारे पास केस है पलानी गॉर्डन वाला केस। पलानी गॉर्डन वाले केस में हुआ ये कि एक्यूज ने अपनी वाइफ के हेड पर एक प्लो शेयर से हिट किया। अब ये उसकी इंटेंशन नहीं थी कि उसे जान से मारे, लेकिन जब उसके सिर पर लगा तो वो अनकॉन्शियस हो गई। एक्यूज ने सोचा कि वो मर चुकी है, तो उसने इस मैटर को सुसाइड शो करने के लिए उसको एक बीम जो घर में बने होते हैं ना, उस पर रोप डालकर उसे टंगा दिया, ये शो करने के लिए कि इसने बीम से फांसी लगाकर सुसाइड कमिट कर ली। ठीक है, अब यहां पर वो कहते हैं so it is clear from the facts that she did not die due to beating but due to hanging. Actual में यहां पर हुआ ये केस में कि उसकी डेथ बीटिंग से नहीं हुई थी, उसकी डेथ हैंगिंग से हुई थी। जो फांसी उसने लगाई थी ना, उसको टांग दिया था उसको, उसकी वजह से डेथ हुई थी। अब यहां पर कोर्ट ने यह हेल्ड किया कि accused did not had an intention to kill her, so the accused is guilty under section 325 और 326 ऑफ IPC. कोर्ट ने यहाँ पर यह नहीं कहा कि वो कुल्पेबल होमिसाइड के लिए लायबल है, क्योंकि उसकी इंटेंशन नहीं थी, और कोर्ट ने यह भी माना कि इसकी तो नॉलेज भी नहीं है, ना तो नॉलेज है ना इंटेंशन है, तो कुल्पेबल होमिसाइड है ही नहीं, तो ना तो 302 में पनिशमेंट कर सकते हैं, ना ही 304 पार्ट 1 या पार्ट 2 में भी पनिशमेंट नहीं कर सकते। तो कोर्ट ने इस मैटर को ये मान लिया कि ये तो 325 या 326 का है। आमतौर पर आप लोग यही करते हो, जब क्वेश्चन पेपर आता है आपके सामने तो आप लोग कहते हो अरे यार नहीं नहीं नहीं, ये तो हर्ट का मामला है, सिंपल हर्ट का मामला है, या फिर ये ग्रीवियस हर्ट का मामला है। ज़्यादा ज़्यादा आप अगर उस तरफ ले जाना चाहते हो केस को, ठीक है। हालांकि यहाँ सीवियर बीटिंग में ग्रीवियस हर्ट वाले कोई एलिमेंट्स हैं नहीं। मैं हालांकि मेरा क्वेश्चन यहाँ ये नहीं है कि ग्रीवियस हर्ट है कि नहीं, मेरा क्वेश्चन तो यहाँ पर ये है कि मैं इसको culpable homicide amounting to murder में फॉल कराऊँ या नहीं, नहीं कराऊँ। मेरा तो पर्पस यहाँ पर ये चेक करने का है, ठीक है। तो ये, ये केस तो ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहा है। ये 1919 का मामला है, नाइनटीन नाइनटी ट्वेंटी, नाइनटीन ट्वेंटी में प्रोनाउंस हुआ था, 1919 का मामला। फिर क्या हुआ, इसके बाद एक और केस आया, अब उस केस को भी एनालाइज करते हैं क्योंकि इसके बेस पर अगर मैं डिसाइड करूंगा तो आंसर रॉन्ग हो जाएगा, हालांकि जजमेंट में तो यही बात लिखी है। तो चलो एक और साइटेशन डिस्कस करते हैं और देखते हैं कि कहीं और इनकंसिस्टेंट व्यू तो नहीं लिया हुआ उसके अंदर। दूसरा केस है हमारे पास King Emperor versus Shri Narayan 1947। Actual में वो केस 1920 का था, ये 27 साल के बाद एक और केस आया King Emperor versus Shri Narayan 1947। ठीक है जी। अब इस केस में क्या हुआ, इस केस में एक्यूज पर्सन ने डिजीज को एक फायरवुड से हिट कर दिया। Deceased fell down and some quantity of blood came out of her nose. उसके नाक से कुछ खून निकला। Some water was sprinkled on her face. कुछ उसके फेस पर पानी वगैरह डाला कहीं उसे होश आ जाए, लेकिन उसकी कॉन्शियसनेस रिगेन नहीं हुई, उसको होश नहीं आया। Accused put her on wooden pyre and set it ablaze. उसने उसको एक चिता पे रखा और उसमें आग लगा दी, कुछ लकड़ियां वगैरह इकट्ठी की, चिता सी बनाई और उसके बाद डाल दिया, ये शो करने के लिए कि इसने सुसाइड कर ली है। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो केस कुछ ऐसा सा ही हो रहा है पहले जैसा, जो हमारे brief facts for the case थे, जो Palani Goudan वाला केस था, उसके साथ इसके फैक्ट्स मैच कर रहे हैं। यहाँ पर भी यही हो रहा है कि सिर पर लकड़ी मारी, बेहोश हो गई, ये सोचा कि मर गई है, उसको सुसाइड शो करने के लिए लकड़ी के उस पर रख दिया उन्होंने और आग लगा दी। Accused took the defense that the quarrel between them as a result of which the deceased committed suicide by burning herself on the wooden pyre. उसने कहा कि भाई हमारी लड़ाई हुई थी आपस में, उसके बाद उसने सुसाइड कर ली, अपने आप को जला लिया और सुसाइड कर लिया, ये उसने डिफेंस ले लिया। तो ये basically king emperor versus Shri Narayan वाले केस के फैक्ट्स हैं। अब इसकी लीगल इंटरप्रिटेशन या डिटर्मिनेशन कर लेते हैं, जो कोर्ट ने क्या की थी उसको एनालाइज कर लेते हैं बल्कि। तो चलो देखते हैं क्या किया उसमें। कोर्ट ने एनालाइज किया कि एक्यूज पर्सन की डेथ कॉज करने की तो कोई इंटेंशन नहीं थी, तो फिर हम उसे मर्डर के लिए तो लायबल नहीं कर सकते। अब क्वेश्चन ये राइज होता है कि अगर हम उसे मर्डर के लिए लायबल नहीं करेंगे तो फिर कौन से वाले ऑफेंस के लिए लायबल करें। ये आर्ग्यू किया गया कि उसको जान से मारने की उसकी कोई इंटेंशन नहीं थी, वो तो खाली ये शो कर रहा था कि उसने सुसाइड कमिट कर ली है। ठीक है, ये एक्यूज की तरफ से आर्गूमेंट किया गया। उसने एक प्ली ली कि भाई हमें तो ये लग रहा था कि वो लड़की ऑलरेडी मर चुकी है, तो मिस्टेक ऑफ फैक्ट की वजह से ऐसा हुआ है, और तथ्य की भूल तो रिलेवेंट होती है, एडमिसिबल भी होती है, कंसिडर की जा सकती है। सो कोर्ट ने आगे एनालाइज किया, the plea of mistake can only be valid when the act is prima facie innocent. Court ने कहा आप मिस्टेक ऑफ फैक्ट की बात कर रहे हो ना, मिस्टेक ऑफ फैक्ट तब रेलेवेंट होगी या हम तब कंसिडर करेंगे जब आपका जो प्राइमा फेसाई एक्ट है वो इनोसेंट एक्ट होगा। यहाँ पर आप ये शो करना चाहते हो कि लड़की ने सुसाइड कर लिया और उसकी वजह से एविडेंस को डिस्ट्रॉय करने के लिए आप उसकी बॉडी को आग लगा रहे हो, तो ये आपका जो मिस्टेक ऑफ फैक्ट का वाला जो एक्ट आप कर रहे हो, इनोसेंट एक्ट कहाँ है? ये तो इनोसेंट एक्ट है ही नहीं। But when the fact itself is plainly criminal, the ignorance of the existence of certain circumstances which make it more aggravated is no answer to the charge for aggravated offense. So the appellant in the present case cannot be allowed to plead mistake of fact. तो कोर्ट ने कहा कि देखो इस मामले में अगर तुम ये कहते हो ना कि मिस्टेक ऑफ फैक्ट की वजह से ऐसा हुआ है, हम तो ये सोच रहे थे लड़की मर गई है, हमारी इंटेंशन मारने की नहीं थी, हमारी नॉलेज भी नहीं थी, तो कोर्ट ने उसकी इस मिस्टेक ऑफ फैक्ट को तो कंसिडर किया नहीं। पहली बात तो ये हुआ। फिर आगे क्या हुआ, उन्होंने कहा इन बर्निंग अनुची या जो डिजीज है on the wooden pyre the appellant though not intending her death but were performing a prima facie innocent act. उसने कहा कि भाई हम इसको वहां पर रख रहे हैं, हम उसकी डेथ कॉज थोड़ी कर रहे थे, हम उसकी डेथ कॉज नहीं कर रहे थे। लेकिन कोर्ट ने कहा नहीं, अगर आप उसे चिता पर रख रहे हो तो प्राइमा फेसाई आप कोई इनोसेंट एक्ट कर रहे हो क्या? ये कोई इनोसेंट एक्ट है? ये कोई बोनाफाइड कंडक्ट है आपका? आप सुसाइड शो करना चाहते हो, क्या ये इनोसेंस के तहत कर रहे हो आप? ऐसा तो नहीं है। कोर्ट ने इसी केस में आगे टू डिफरेंट केसेस को भी डिस्कस किया था। श्री नारायण वाले केस में उसी जजमेंट में कोर्ट ने दो और जजमेंट को भी डिस्कस किया था, तो जरा उनको भी देख लेते हैं। ये जो केस डिस्कस किए थे, पहला केस का नाम है क्वीन एम्प्रेस वर्सेस कंगला। इस केस में क्या हुआ, the accused struck with the lathi and killed a man being under the bona fide belief that the object at which he struck was not human being, being but something supernatural. Actually हुआ ये था कि एक आदमी ने किसी पर एक लाठी से वार कर दिया था। उसने सोचा कोई भूत है, कोई सुपर नेचुरल, उसने ये सोचा कि ये आदमी नहीं है, ये तो कोई सुपर नेचुरल चीज़ है, कोई भूत या गोस्ट है, उस पर उसने हमला किया है, तो अपने आप को बचाने के लिए उसने उस पर हमला कर दिया, ऐसा वो एक्यूज ने बोला। Through terror, the accused did not take steps to satisfy himself that it was not a human being. वो कहता है डर की वजह से वो अपने आप को इस बात के लिए तो सेटिस्फाई नहीं कर पाया था कि ये गोस्ट है या नहीं है, तो फिर तो भाई उसका एक्ट ना तो नॉलेज का है कि मैं इंसान को मार रहा हूँ, और ना ही इस बात की इंटेंशन है कि मैं किसी इंसान का मर्डर कमिट कर रहा हूँ। तो जब इंटेंशन भी नहीं है, नॉलेज भी नहीं है, और ना ही ऐसी कोई इंजरी कॉज करने का इंटेंशन है जिससे उसकी डेथ हो जाए, तो फिर कुल्पेबल होमिसाइड नहीं बन रहा। ऐसा आर्गुमेंट किया गया इस केस में भी। लेकिन डिवीजन बेंच ने कहा accused is liable for the offence of culpable homicide not amounting to murder. Court ने इस मैटर में उस एक्ट को किसी आदमी के ऊपर वार करा ये सोचते हुए कि ये भूत है, उस केस में क्वीन एम्परेस वर्सेस कंगला वाले केस में कोर्ट ने उसको culpable homicide not amount to murder के लिए लायबल किया। तो एक तो रेफरेंस कोर्ट ने ये लिया। दूसरा, एक दूसरा केस और लिया, emperor versus Dumdia. The accused in exorcism a spirit had bidden a girl to death. इसमें क्या कर रहा था ये आदमी, एक लड़की में से आत्मा जो प्रेत आत्मा थी उसको निकाल रहा था, एक्सॉर्सिज्म कर रहा था। And it was held that his negligence amounted to knowledge and he should be convicted for the culpable homicide. इस कोर्ट में कहा कि उसकी जो नेग्लिजेंस है इसको हम नॉलेज मानेंगे। भाई कोर्ट क्या इस बात पर बिलीव करेगी कि आत्मा जैसी कोई चीज होती है और उनको उस आत्मा को भगाने के लिए, उसको मारने के लिए अलाउ करेंगे? चलो खैर वो बात भी अलग है, मैं उस पॉइंट पर भी नहीं जाता। हम तो लीगली एनालाइज करते हैं कि लीगली क्या बन रहा है। तो लीगली कोर्ट ने इसको एक नेग्लिजेंस माना और उन्होंने कहा ये negligence it is amounting to knowledge, इसीलिए उन्होंने culpable homicide not amounting to murder के लिए लायबल किया। अब ये दोनों केसेस में क्या हो रहा है, culpable homicide not amounting to murder के लिए लायबल कर रहा है। अब हमें अपने वाले केस को एनालाइज करना है इन्हीं सभी साइटेशंस की लाइट में। फिर क्या हुआ, coming to the case in hand, the accused took no reasonable precaution to test themselves whether the deceased Anuchi was really dead. उन्होंने कहा कि क्या अक्यूज पर्सन को ये इंश्योर नहीं कर लेना चाहिए था कि वो मर भी गई है कि जिंदा है? अगर हो सकता था कि वो जिंदा थी या होती और आप उसे ले जाकर रेलवे ट्रैक पर डाल रहे हो, अगर आपको इतना नहीं पता था कि अगर वो जिंदा होगी तो जब हम रेलवे ट्रैक पर उसे ले जाकर रख रहे हैं तो रेल से कट के वो मर नहीं जाएगी, इतनी नॉलेज तो तुम्हें रही होगी। तो इसके कॉन्टेक्स्ट में वो कहते हैं before they place her body on the pyre, but in order to conceal their criminal offence they hastily erected the wooden pyre and set fire to the body of Anuchi. वो कहते हैं कि भाई आपने सिर पे डंडा मारा, सिर पे डंडा मारने के बाद आपको लगा मर गई है, आपने इंश्योर करने की कोशिश की कि वो जिंदा भी है कि मर गई है ना, नहीं किया, और आपने हेस्टली में फटाफट उसको चिता पे रख दिया और आग लगा दी। तो इस एक्ट को क्या माने? क्या इसे बोनाफाइड एक्ट माने, क्या इसे इनोसेंट एक्ट माने, क्या इसे हम mistake of fact under the innocence माने? नहीं मान सकते। फिर क्या हुआ, in law gross negligence is equal to criminal intent. In my opinion the appellant must be deemed to have known their act was likely to cause death of Anuchi. It follows that appellant was guilty of an offence under section 304 part 2 of IPC. तो उन्होंने कहा यहां पर जो ग्रॉस नेग्लिजेंस है it will amount to intent. Court ने यहां पर जो ग्रॉस नेग्लिजेंस है उसको इंटेंट माना, उसकी नेग्लिजेंस को ग्रॉस नॉलेज माना और उसके बेसिस पर उसको हेल्ड किया अंडर सेक्शन 304 पार्ट 2, यानी culpable homicide not amounting to murder के पार्ट नंबर 2 में फॉल किया इस एक्ट को।
तो इस तरह के जो बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जिनका एग्जामिनेशन में आने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं और उसमें two different analogies through the citations कई बार हम लोग को देखने को मिलती है, तो उनको आप बड़े ध्यान से डील करें। और अगर कोई आपको कभी कोई कंफ्यूजन होता है तो आप अपने कमेंट्स में कुछ मेंशन कर सकते हैं, तो मैं उसका रिप्लाई, मैं यूजुअली आप लोगों के कमेंट्स पढ़ता हूँ। हाँ, टाइम की स्केरसिटी की वजह से कई बार मैं जवाब नहीं दे पाता हूँ, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ उनकी रिप्लाई करने की। तो आप लोग कमेंट्स ज़रूर मेंशन कीजिए और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मेरा YouTube Channel जो कि rakesh kapoor के नाम से है उसको भी आप सब्सक्राइब करके ऑल वाले नोटिफिकेशन बेल को क्लिक कर लीजिए ताकि मेरे सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। So that is all in relation to this. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।